Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग recipe, बहुत ही यूनिक recipe है। देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, मोटी मिर्ची को इस तरीके से चीरा लगा लेना है। ऐसी recipe आपको आज तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं दिखाई होगी, खाने में बहुत ही मज़ेदार है ये। तो देखिए इस तरीके से जहाँ से यहाँ पे आपको कंफर्टेबल लगेगा, जहाँ से चौड़ाई ज़्यादा होती है मिर्ची की, वहाँ से हमें इसे चीरा लगा लेना है। अब देखिए सारी मिर्ची पे चीरा लग गया है ना। अब एक कढ़ाई में डालूंगी सरसों का तेल। आप कोई सा भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने डाला है तेल। तेल जैसे गर्म हो जाएगा, एक प्याज लिए बिल्कुल फाइन चॉप्ड कटी हुई, इसे हम हल्का गोल्डन होने तक भूनेंगे। ये recipe आप एक बार अपने घर पे बनाइए, उसके बाद आप मुझे अपना फीडबैक देने ज़रूर आएंगे। बहुत ही मज़ेदार recipe ये बनी थी, मैंने खाया जब मुझे बहुत पसंद आया और सबने बोला भी इसे आप यूट्यूब पे डालिए। तो देखिए जैसी हल्की सी गोल्डन हो जाएगी, मैं इसमें डाल दूँगी अदरक लहसुन। इसे अच्छे से मैंने कूट लिया था और थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल देंगे और इसे भी हम हल्का हल्का सा भून लेंगे। बिल्कुल हमें इसे पकाना नहीं है सब्जी की तरह, हल्का हल्का सा रोस्ट कर लेना है। बिल्कुल गैस का फ्लेम मैंने बिल्कुल स्लो रखा है। और अब मैं इसमें डालूंगी पत्ता गोभी। तो पत्ता गोभी को बिल्कुल फाइन, बिल्कुल छोटा छोटा मैंने इस तरीके से देख रहे हैं ना, अब मैंने चॉप्ड किया है। ज़्यादा थोड़ा सा लिया है, मतलब छोटा वाला लिया है, थोड़ा सा, ज़्यादा बड़ा वाला नहीं लिया है। तो देखिए आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम पत्ता गोभी कर सकते हैं। इसे भी हम चॉप कर लेंगे। अब आपको थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा, ये तो बिल्कुल momos वाला तरीका आ रहा है। जी हाँ, बिल्कुल momos वाला ही फीलिंग बनेगी इसकी, जो पत्ते गोभी की जो momos वाली फीलिंग होती है, अंदर स्टफिंग होती है, बिल्कुल उसी तरीके से हम बनाएंगे। थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे इस पर कुटी हुई लाल मिर्ची, थोड़ा सा धनिया डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्ची डालेंगे पिसी हुई, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे पकाना नहीं है, बस हल्का सौटे करना है ताकि इसके जो मसाले हैं अच्छे से पक जाएं। पत्ता गोभी हल्की सी ट्वेंटी से थर्टी मिनट, ट्वेंटी से थर्टी परसेंट पकानी है, ज़्यादा नहीं पकानी है हमें। अब मैं इसमें डाल दूँगी चिल्ली सॉस और थोड़ा सा है हमारा रेड चिल्ली सॉस, सॉरी वो ग्रीन चिल्ली सॉस था, अब मैं डालूँगी ये रेड चिल्ली सॉस। तो इसे ज़रूर डालें थोड़ा थोड़ा, ये पैकेट में भी मिल जाता है, बहुत ही यूनिक और मज़ेदार फ्लेवर देगा आपकी recipe में। तो green chilli sauce, red chilli sauce ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। इसे अच्छे से भून लिया है मैंने। अब मैं इसे ठंडा करने के लिए रख दूँगी एक प्लेट में, और जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा, ये देखिए इसे ठंडा करने के लिए प्लेट में रख देंगे हम।
एक चीज़ और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नमक डाल देंगे इसमें, और अभी कर लीजिए वरना आप भूल जाएंगे, फिर आपको कैसे मिलेगी नई नई रेसिपीज़। तो आप अभी कर लीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। और हाँ, मैं इस तरीके से बार बार कुछ चीज़ों में कंफ्यूज इसलिए हो रही हूँ कि मैं नींद में हूँ, मैं अभी सो के उठी हूँ, इसलिए इसकी वॉइस ओवर अब मैं लेट कर रही हूँ। अब मैं इसे इस तरीके से भर के रख लूँगी। साथ में मेरी रेसिपी को अभी लाइक कर दीजिए वरना लेट हो जाएंगे, आप लोग भूल जाते हैं। हम मैं भी बहुत मेहनत करती हूँ एक रेसिपी को बनाने के लिए। जो चीज़ आधे घंटे में बनती है वो आ, उसको बनाने में चार चार घंटे लग जाते हैं, ताकि आप लोगों तक मैं इसे पहुंचा सकूं। अब देखिए नॉर्मल बैटर होता है ना, जो पकौड़े वाला होता है, मिर्ची नमक का बैटर जो होता है नॉर्मल बेसन वाला, वो मैंने देखिए घोल के तैयार कर लिया। गलती से स्किप हो गया था ये, एडिटिंग में कट गई थी। तो देखिए नॉर्मल बैटर है, इसमें बेसन है और मिर्ची नमक है बस, और थोड़ी सी हल्दी डाली है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, डिप करेंगे पकौड़े जैसे बनाते हैं ना मिर्ची के पकौड़े, बिल्कुल इस तरीके से इसमें अच्छे से डिप कर लेंगे। हाँ, ये चीज़ याद रहे, ज़्यादा मोटा बैटर आपको नहीं लेना है, थोड़ा सा हल्का लेना है। तो इस तरीके से हम इसे डिप करके फ्राई कर लेंगे। डीप डीप फ्राई करना है। दूसरी चीज़ आपको क्या करना है, आ, गैस का फ्लेम स्लो रखना है, ताकि ये जो हमारे जो मिर्ची के पकौड़े हैं, मिर्च के पकौड़े बिल्कुल करारे करारे क्रंची क्रंची बने। इसे हमें घुमा फिरा कर इस तरीके से पलट कर सेकते रहना है। बहुत ही मज़ा आ गया था इसे खाने में सचमुच। चाय के साथ खाइए आप, स्नैक्स बिल्कुल एक स्नैक्स है एक तरीके का। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से हम सारी मिर्ची के पकौड़े निकाल लेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ थोड़ा सा प्लेट में अच्छे से सजा कर दिखा कर, बहुत ही मज़ेदार बना है। तो फिर से याद करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर देना अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।